धनतेरस के दिन घर ले आना यह एक रुपए की चीज, हो जाओगे धनवान। दीपावली से पहले धनतेरस का महापर्व मनाया जाता है। इस दिन धन की देवी माता लक्ष्मी और कुबेर देवता की पूजा होती है। इसके अलावा इस दिन भगवान धन्वंतरी की पूजा का भी धार्मिक विधान है, जिससे आरोग्यता की प्राप्ति होती है। धनतेरस पर माता लक्ष्मी और कुबेर की पूजा के साथ साथ खरीदारी का विशेष महत्व होता है। हिंदू धर्म में धनतेरस के दिन बहुत ही शुभ दिन माना जाता है, क्योंकि यह लोगों के लिए सौभाग्य लेकर आता है। कहा जाता है कि इस दिन आप जो भी चीज़ खरीदते हैं उसमें तेरह गुना वृद्धि होती है। हर साल कार्तिक कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को धनतेरस का पर्व मनाया जाता है। इस साल यह पर्व उनतीस अक्टूबर को मनाया जाएगा। इस पर्व के दूसरे दिन दिवाली मनाई जाती है। मान्यता के अनुसार धनतेरस पर इन वस्तुओं की खरीदारी करने से आपके घर में पूरे साल बरकत बनी रहती है और आपको आर्थिक तंगी का सामना नहीं करना पड़ता। चलिए जानते हैं क्या है ये चीज़ें। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि माता रानी का आशीर्वाद आप पर सदैव बना रहे तो वीडियो को एक लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें। नंबर एक, गणेश और लक्ष्मी की मूर्ति। धनतेरस के दिन गणेश जी और माता लक्ष्मी जी की मूर्ति खरीदना शुभ माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि धनतेरस के दिन गणेश और लक्ष्मी जी की मूर्ति खरीदने से घर में धन और वैभव की कमी नहीं होती है। ऐसा करने से घर अन्न और धन से भरा रहता है। इसलिए अपने सामर्थ्य के अनुसार इस दिन मिट्टी, सोना या चांदी से बने हुए भगवान गणेश और माता लक्ष्मी की मूर्ति अवश्य खरीदें। नंबर दो, पान के पत्ते। पान के पत्ते माँ लक्ष्मी को विशेष रूप से प्रिय माने जाते हैं, इसलिए धनतेरस के दिन पान के पत, पाँच पत्ते जरूर खरीद कर लाएं। पान के पत्ते लेकर माँ लक्ष्मी को चढ़ाएं और अगले दिन इन पत्तों को दीपावली का त्यौहार पूरा हो जाने के बाद आप बहते जल में प्रवाहित कर सकते हैं। नंबर तीन, धनिया। धनतेरस पर धनिया या फिर धनतेरस के बीच खरीदकर जरूर लाने चाहिए। माँ लक्ष्मी को धनिया अर्पित करें और थोड़ा सा धनिया अपने धन के स्थान पर भी छिड़क दें। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी की कृपा हम सभी को सदैव के लिए प्राप्त होगी। धनिये को खुशहाली का प्रतीक भी माना जाता है। ध्यान रखें कि इस दिन धनिये का प्रयोग खाने में नहीं करना चाहिए। दीपावली के बाद इस धनिये को चाहे तो गाय को खिला सकते हैं। नंबर चार, लक्ष्मी चरण। धनतेरस के दिन लक्ष्मी चरण घर में लाना बहुत शुभ माना जाता है। लक्ष्मी चरण इस दिन घर में लाना माँ लक्ष्मी का आह्वान माना जाता है और इस दिन घर में माँ लक्ष्मी के चरणों को घर में लाना उन्हें अपने घर में निमंत्रण देने से समतुल्य है। धनतेरस पर लक्ष्मी जी के दो चरण घर में लाने चाहिए। एक चरण मुख्य द्वार पर अंदर की तरफ आते हुए लगाने चाहिए और दूसरे चरण पूजा के स्थान पर अंदर आते हुए लगाने चाहिए। नंबर पाँच, खील बताशे। दीपावली के अवसर पर नए चावल की फसल तैयार हो जाती है और इसी धान से खील तैयार की जाती है, इसलिए धनतेरस के दिन खील बताशे अपने घर में जरूर लाने चाहिए। ध्यान रखें कि हमेशा नए खील बताशे ही लाने चाहिए, पुराने रखे कील बताशे नहीं चढ़ाने चाहिए। नए खील बताशे धनतेरस पर घर में लाने से पूरे साल आपके घर में धन और धान्य की कमी नहीं होती। नंबर छः, झाड़ू। Dhanterasparjhadu घर में लाना बहुत ही शुभ माना जाता है। झाड़ू को माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है, इसलिए इस दिन झाड़ू को घर में जरूर लानी चाहिए। जिस प्रकार झाड़ू हमारे घर को साफ करती है, उसी प्रकार से माँ लक्ष्मी हमारे मन के मैल को साफ करके उसे अच्छे विचारों से भर देती है। नंबर सात, दिया। हिंदू धर्म में दिवाली और धनतेरस के दिन दिए जलाए जाते हैं। धनतेरस के दिन दिए खरीदने का खास महत्व है। मान्यता है कि प्रकाश और सकारात्मकता का प्रतीक दीपक खरीदने से जीवन में खुशहाली आती है और माँ लक्ष्मी की भी कृपा बनी रहती है। नंबर आठ, सोना। इस दिन सोने के आभूषण खरीदने की परंपरा भी है। सोना भी लक्ष्मी और बृहस्पति का प्रतीक है, इसलिए सोना खरीदें। नंबर नौ, चांदी। इस दिन चांदी खरीदने का प्रचलन भी है। कुछ लोग चांदी के सिक्के खरीदते हैं।
इन सिक्कों पर माता लक्ष्मी और कुबेर की आकृति बनी होती है। नंबर दस, श्री यंत्र। धनतेरस के दिन श्री यंत्र खरीदना शुभ माना जाता है। धनतेरस के दिन घर में श्री यंत्र खरीद कर लाएं और दिवाली के दिन उसकी विधिवत पूजा करें। मान्यता अनुसार ऐसा करने पर मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। नंबर ग्यारह, अक्षत। धनतेरस के दिन अक्षत यानी चावल को भी घर लाना चाहिए। शास्त्रों में बताया गया है कि अन्न में चावल यानी कि अक्षत को सबसे शुभ माना जाता है। अक्षत का मतलब होता है धन संपत्ति में अनंत वृद्धि, इसलिए धनतेरस के दिन अक्षत लाने से आपके धन में वृद्धि होती है। नंबर बारह, बर्तनों को सफलता के प्रतीक के रूप में देखा जाता है और धनतेरस के दौरान बर्तन खरीदने से आपको सफलता प्राप्त करने में मदद मिलने की मान्यता है। आप पीतल, तांबा, चांदी या यहाँ तक कि मिट्टी के रसोई के बर्तन भी खरीद सकते हैं। जब आप भगवान की पूजा करें तो अपने बर्तन कभी खाली न रखें, इसे हमेशा दाल या चावल के दानों से भर भरें। नंबर तेरह, कौड़ी। धनतेरस के दिन कौड़ी खरीदने पर घर लाएं और लक्ष्मी पूजा के समय इनकी भी करें पूजा। उसके बाद इन कौड़ियों को वहां रखें जहां आप अपना धन रखते हैं, वहां कभी आपको धन की कमी नहीं होगी। नंबर चौदह, बहान। अगर आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी चल रही है तो आप धनतेरस के दिन बहान भी खरीद सकते हैं। धनतेरस पर बहान खरीदना शुभ रहेगा। नंबर पंद्रह, जमीन। धनतेरस पर जमीन या जमीन से जुड़े सौदे में सुख समृद्धि में वृद्धि करता है। नंबर सोलह, धनतेरस पर फोन, टेलीविज़न और गैजेट्स जैसे इलेक्ट्रॉनिक सामान खरीदना शुभ माना जाता है। अगर आप अपग्रेड करना चाहते हैं तो यह दिन अत्यंत शुभ है। आपको धनतेरस या दिवाली सेल के दौरान बहुत सारी छूट भी मिल सकती है। नंबर सत्रह, एक छोटी चम्मच जरूर खरीदें। दरअसल यदि आप धनतेरस पर सोना चांदी नहीं खरीद सकते हैं तो आप एक छोटी से चम्मच खरीद लें।
करोड़पति लोग इतने अमीर होने के बावजूद भी धनतेरस पर एक छोटी चम्मच जरूर खरीदते हैं, लेकिन ध्यान रखें कि इस चम्मच से आपको खाना नहीं खाना है, बल्कि इसे उठाकर अपनी तिजोरी में रखना है। ऐसा करने से आपके घर घर पर माँ लक्ष्मी की कृपा होती है और पूरे साल धन की बरसात करती रहती है। हमेशा आपके घर में धन की बढ़ोतरी होती है रहेगी। करोड़पति लोगों के घर भी इसलिए पूरी साल धन की बढ़ोतरी होती रहती है। यह तमाम जानकारी जन रुचि में ध्यान रखकर दी जा रही है। ज्योतिष और धर्म के उपाय और सलाहों को अपनी आस्था और विश्वास पर आजमाएं। वीडियो का उद्देश्य मात्र आपको बेहतर सलाह देना है। इस संदर्भ में हम किसी भी प्रकार का कोई दावा नहीं करते हैं। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें। माता लक्ष्मी आप पर सदैव अपनी कृपा बनाए रखे। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद। जय माता लक्ष्मी।